नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आज मैंने सोचा कि वीकेंड पे कुछ छोटा सा, क्यूट सा, एक सिंपल सा पेपर फोल्डिंग फैन बनाते हैं. ये क्राफ्ट देखने के बाद, I'm sure कि आपके बच्पन की यादे ताजा हो जाएंगे. तो चलिए, शुरू करते हैं आज का क्राफ्ट बनाना. इस क्राफ्ट को बनाने के लिए जिन चीजों की जरूरत पड़ेगी वो इस प्रकार से. ओल्ल मैगजीन, आइस्क्रिम स्टिक्स, एक कलरफूल शीट, स्टेपलर, सेजर्स, फैविकोल, कटर और रूलर. तो चलिए, शुरू करते हैं आज का क्राफ्ट बनाना. सबसे पहले, एक मैगजीन ले लेंगे, और उसमें से चार कलरफूल शीट्स बाहर निकाल लेते हैं. अब इन पेपर को तक्रीमन साथ इंच की विट्थ में कट कर लीजे. चारो पेपर को एक ही साइज में कट कर लीजेगा. अब फैविकोल की हेल्प से चारो पेपर को स्टिक कर लीजेएं. अब हम फोल्ड बनाना शुरू करते हैं. इस क्राफ्ट में फोल्डिंग बहुत इंपॉर्टन्ट है. धीरे-धीरे से एक जैसी शार्ट फोल्डिंग बनाईए. हम अकसर बच्चों को कहते हैं कि इस काम के लिए बड़ों की हल्प ले लो, इस क्राफ्ट के लिए बड़ों की हल्प ले लो. पर इस craft में आपको बच्चों के help की ज़रूर पढ़ सकती है और बच्चे बहुत आसानी से आपके help कर भी सकते हैं और देखिए बातो बयातों में हमारी folding भी ready हो गई अब ice cream stick लेते हैं आइस्क्रीम स्टिक क्योंकि थोड़ी छोटी होती है इसलिए हम दो ice cream stick को जोड़कर एक लंबी stick बना लेते हैं इस तरीके से हमें इस fan के लिए दो लंबी stick की ज़रूरत पड़ीगी अब colorful sheet लेते हैं और ice cream stick को इन पर चिपका देते हैं जिससे ये sticks और सुन्दर दिखाई देने लगेंगी अब इन sticks को हमारे paper fold के दोनों last fold पे corners पे stick कर देते हैं अब कुछ rubber band ले लीजे और इन stick को paper fold के साथ अच्छे से type कर लीजे इससे ये अच्छे से चिपक भी जाएंगी और ये paper fold strong भी हो जाएगा कुछ समय के बाद इन rubber band को निकाल लीजे और देखिए हमारा beautiful paper folding fan ready है उम्मीद करती हूँ कि आज का craft आपको पसंद आएगा अपने experiences हमारे साथ जरूर शेयर करें और हाँ style language को subscribe जरूर करें और bell icon को प्रेस करना ना भूलिए इसे जब भी मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूँगी नया craft बनाऊंगी आपको एक notification आजाएगा आपकी comments का मुझे इंतिजार रहेगा कल फिर आपसे रूबर होंगी एक नये craft की साथ तब तक के लिए अलविदा Stay blessed and happy crafting